तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी मैं तफजुल के घर में आप पहुचा हूँ और मेरे साथ है तफजुल की मा और तफजुल की मा का जो कहना है वो कह रही है कि यह जो कस्टोडियल डेथ है वो कस्टडी में पुलिस कस्टडी में डेथ हुआ है फिर जाके उन्होंने ला तफजूल को क्या हुआ था कब लेके गए थे? तो कल शाम को तफजूल को पुलिस आके लेके गई थाने में और उसके बाद से उनका कोई कॉटेक्ट नहीं हुआ है तफजूल के साथ इनका कहना है कि तफजूल जो घर में था शाम को कल वो घर में बैठा था जब पुलिस आके उसको उठा के लेके गई और उनका कहना है कि जो तफजुल है वो निर्दोश है और तफजुल को फसाया जा रहा है तो तफजुल को फसाया जा रहा है और एक और बात जो यहां पर गौर करने लायक है यह है कि जो तफजुल का जो जनाजा है वो गाउवाले निकालने नहीं दे रहे हैं जनाजा जो है तफजुल का जो अंतिम क्रिया है जनाजा वो भी निकालने नहीं दे रहे गाहों वाले और यहां पे तफजुल की माँ है तफजुल की माँ के साथ भी हम बात करेंगे और यह पूछेंगे कि उनको क्या लगता है इस पूरे घटनागो जनाजा परबर दितो ना माढ़ी दिवर दितो ना एक गोरे बनाया थो इटी आया निस करें लोगे से आमी पानी सारो कानी दा पानी सानी अपनेरा जन मारी से आमी बाला मानुर जन गरते उठाया लोगे से की शाक की आमा लूरा की शाक की दिलो की आमी तो यह चाक की तो निजो दिलो ना आम रहतो हूं लाम ला किसू आमी बाला बात खावाय थो इसी शकले दुकरो बात खावाय थो इसी राती हैंका बोनी से हैंका भेत्ते बादे यह राती मारिया इन्या है यह पीसरी पुकुर हुआ हैपिट परो अनुषय। तो इन सब का कहना एक ही है कि तफजल अगर दोशी है तो उनको कोड में ले जाया जाना था और कोई विटनेस नहीं है और उन्नों ने ये भी बोला है कि जो तफजल को लास्ट जो बात हुआ तफजल के साथ वो घर पे हुआ था उसके बाद पुलिस उसको उठा के लेके गई और आज जो तफजल का जनाजह है जनाजे के लिए तफजल की मा गुहार लगा रही है कि तफजुल को एक जगा मिले जहां पे जनाजा जहां पे उसको मिट्टी दिया जा सके तो अभी हम तफजुल के घर से हम आपको दिखा रहे हैं कि क्या हालत हैं यहां पे लोग पुरा भर चुके हैं तफजुल के घर में और सभी एक एक ही बात बोल रहे हैं कि तफजुल को फ